नमस्कार, मैं हूं मुस्कान असमानी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश नगर संग्राम। निकाय चुनाव के आगाज के बाद से सभी प्रत्याशी जनता के बीच जाकर जनसंपर्क कर रहे हैं, अपनी दावेदारी अपने क्षेत्र से मजबूती की ताल ठोक रहे हैं। इसी कड़ी में प्राइम टीवी की टीम ने पहली बार नगर पंचायत का दर्जा प्राप्त हुए नगर पंचायत मोहनलालगंज के अतरौली गांव में पहुंचकर वहां की स्थानीय महिलाओं से उस क्षेत्र की समस्याओं पर बातचीत की। साथ ही केंद्र और राज्य सरकार की कल्याणकारी योजनाएं धरातल पर कितनी उत्तम पाई गई हैं, इसकी भी चर्चा की गई। छोड़ चलते हैं आपको इस रिपोर्ट के साथ।
उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव का आगाज हो चुका है। सभी प्रत्याशी नामांकन के बाद अपने अपने क्षेत्र में घूम के जनसंपर्क कर रहे हैं और जनाधार के लिए वोट की अपील भी कर रहे हैं। इस समय हम नगर पंचायत मोहनलालगंज में हैं। अतरौली गांव लगता है ये। यहाँ कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे, उनसे जानेंगे कि क्या कुछ समस्याएं उनके क्षेत्र में हैं, क्या जो पहले चेयरमैन थे उन्होंने क्या-क्या विकास कार्य की, किया है, उसकी समीक्षा करेंगे, महिलाओं से बातचीत करेंगे, महिलाओं के मुद्दों पे बातचीत करेंगे। हमारे साथ कुछ महिलाएं जो है अतरौली गांव से जुड़ चुकी है, मोहनलालगंज ये लगता है। अब सबसे पहले अपना नाम बताइए आप।
रांसी।
ये बताइए कि क्या-क्या समस्याएं जो है आप लोग के क्षेत्र में व्याप्त हैं।
हमारे क्षेत्र में क्या है, ना पानी है, ना बिजली है, ना कॉलोनी आई है, कुछ भी नहीं आई। हम आप लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी का साथ देंगे बस।
ये बताइए कि आपने कहा कि न पानी है, न बिजली है, न कॉलोनियाँ आई हैं, तो इसके, इसके पहले जो भी यहाँ चेयरमैन था उन्होंने आ, कुछ काम किया यहाँ के लिए?
तो हमारे लोगन के पास नहीं है, हमारे अभी तो नहीं भैया, अब अब की हो पहली बार हो रहा है।
हाँ। अच्छा, पहली बार ये चेयर, चेयरमैन हो रहा है। इसके पहले आ, जिसके भी पास ये क्षेत्र था, जिसके पास भी अधिकार था, उन्होंने क्या कुछ विकास किया था इस क्षेत्र के लिए?
नहीं।
कुछ भी नहीं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि महिलाएं जो हैं बड़ी मुखर होकर अपनी बात रख रही हैं कि यहाँ पानी की समस्या व्याप्त है, यहाँ कॉलोनी नहीं है, तमाम तरह की चीज़ें हैं, नालियों की समस्या है, गंदगी की समस्या है। हम और भी कुछ महिलाओं से बातचीत करेंगे और जानना चाहेंगे कि क्या कुछ वो समस्याओं से पर्दा उठाना चाहती है। क्या नाम है पहले आप बताइए।
हमारा नाम है सियल अली।
ये बताइए, जैसा इन्होंने बताया कि ये समस्याएं पानी की समस्याएं हैं, कॉलोनी नहीं है, और भी क्या समस्याएं हैं और इनकी बातों में कितनी सच्चाई है?
हमारे पास हमने वो पल्ली तान के रहते हैं और ना मेरे घर में ना बम्बा लगा है ना नाली है। हमने इसलिए लक्ष्मी का साथ दे रही हूँ कि इसलिए कि ये हमारा साथ देगा कि कि हमारा कॉलोनी मिलेगी और मेरे लड़के के व्यवस्थ बनेंगे, इसलिए हमने इसको साथ दे रही हूँ। प्रधान साथ दिया था मगर उन्हें कुछ नहीं किया, इसलिए हम उसका साथ दे रहे हैं।
ये बताइए कि यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास के तहत लोगों को आवास मिलता है, तो क्या यहाँ पे लोगों को आवास मिला है?
मिला है, कुछ लोगों को मिला है, कुछ लोगों को नहीं मिला है। हमारे गांव में तो नाली की समस्या है, लैट्रिन की समस्या है, तो इसलिए हम विजय लक्ष्मी का साथ दे रहे हैं कि हमें नाली की समस्या सही हो जाए और लैट्रिन के मिल जाए। और भी प्रधान थे, लैट्रिन भी नहीं दिए, ना नाली बनवाए, रोड भी बेकार है।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री आवास की योजना है जिसमें गरीब तबकों जो है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिया जाता है, शौचालय की व्यवस्था की जाती है और तमाम जो है नालियों की व्यवस्था है। नालियाँ सबसे ज़रूरी होती हैं इस सीज़न में, बरसात का सीज़न आने वाला है, नालियों के निकास की व्यवस्था होती है, पानियाँ निकलती हैं, तमाम तरह के संक्रमण भी इस चीज़ से, गंदगी से फैलते हैं। हम कुछ और लोगों से जानेंगे। अम्मा ये बताइए, क्या कुछ समस्या है?
हाँ है, कहा नहीं प्रधान हमका कुछ नहीं दिन, ना कॉलोनी दीन, ना पैसा दिए, ना कुछ। अकेले कमाते खाते हैं, बेवा बेधा हन, कुछ वो करता प्रधान कुछ नहीं करती है। ना कॉलोनी मिले, ना लैटरिन बाथरूम कुछ नहीं मिलता, ना कॉलोनी भर देता कुछ, ना राशन भी दी है, ना राशन में कारड भी नहीं देती है।
राशन भी नहीं मिलता। लेकिन सरकार तो राशन मुफ्त में बांट रही है,
तो हमका जब प्रधान नहीं दे रहा तो कहाँ से ले आई? प्रधान देते नहीं हमका राशन वासन, जाते हैं तो दुरिया लेते ना, तो क्या करे?
विधवा पेंशन भी नहीं मिलती आपको?
हाँ, कुछ नहीं मिलती, वो बात नहीं करता प्रधान।
तो इन अम्मा ने काफ़ी अपनी समस्याओं को बताया। उन्होंने कहा ना इनको राशन मिल रहा है, ना उनको प्रधानमंत्री आवास की तरफ से कुछ मिल रहा है और ना ही इनको जो है विधवा पेंशन मिल रहा है। ये सारी योजनाएं सरकार की तरफ से चलाई जाती हैं ताकि लोगों को मदद मिले। जो लोग हैं, जो गांव ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, उनकी जीविका जो है थोड़ी आसान हो जाए। वृद्धा पेंशन योजना मिलती है, विधवा पेंशन योजना मिलती है, लेकिन इनको जो है किसी प्रकार की योजना का लाभ नहीं मिला है। यहाँ तक कि वो राशन के लिए जाती हैं तो ग्राम प्रधान द्वारा भगा दिया जाता है, ऐसा इनका कहना है। अम्मा आप बताइए, कितनी समस्याएं इस क्षेत्र में है, कुछ अच्छा काम हुआ है क्या?
कोई कोई भाई काम नहीं हुआ, कोई काम नहीं हुआ, हमको कुछ भी नहीं मिलता है।
कोई काम नहीं हुआ, आपको कुछ नहीं मिला?
नहीं, घर न कॉलोनी चौदह दे गए, आपको दे गए कॉलोनी आ जाई तुम्हारा अभी नहीं है।
कितने दिन से आप कॉलोनी के लिए प्रयास कर रही हैं?
दिन ते जब से प्रधान हुए तब से।
अच्छा अच्छा, अच्छा।
हाँ, आज तक नहीं मिली कॉलोनी हमको।
नालियों वालियों की क्या, क्या स्थिति है यहाँ पे, गंदगी का क्या स्थिति है?
और का गंदा खा परा देखो चला साफ दे लीजिए, कुछ नहीं हुआ था।
अम्मा ये बताइए, क्या यहाँ पे गंदगी की क्या स्थिति है? जैसा सब लोग बता रहे हैं कि यहाँ व्यवस्थाएं जो है वो अच्छी नहीं है, काफ़ी गंदगी है, नालियाँ अच्छी नहीं है, राशन नहीं मिल रहा है, कॉलोनियाँ नहीं मिल रही हैं, ना ही पेंशन मिल रहा है।
नहीं मिला था बाबू जी साहब नहीं मिलत। प्रधान लोग हमारे पंजन विधवा रही, लाल कारट रहा ले लीन और फिर हमारे पंजन के कारट नहीं बनाया थी। ऑनलाइन में पा, पाँच किलो राशन अकेले का मिलत है और लड़का हमारे बाहर रहत।
हम्म। आपके बच्चे बाहर रहते हैं,
हाँ, नहीं मिलते हमको कुछ। जो हमारे लड़का घर बनवा गए वही है।
आपको राशन कार्ड बनवाया गया है?
हाँ, लाल लाल रहा तो प्रधान ले लिया और उज्जर कारट अकेले ऑनलाइन में बनवाया तो पाँच किलो
हम्म। अच्छा, आपका लाल कार्ड लेके सफेद कार्ड बना दिया।
नहीं, हम बनवाया।
आप बनवाया, आप बनवाया।
हाँ, वो नहीं बनाया, हम अपने आप।
हाँ, उन्होंने नहीं बनवाया।
हाँ, वो नहीं बनाया।
तो उस कार्ड पे का, उस कार्ड पे आपको राशन मिल रहा है?
हाँ, पाँच किलो मिलत अकेले।
पाँच किलो मिल रहा है।
हाँ।
कॉलोनी के लिए आप भी प्रयास कर रही हैं?
कॉलोनी वालोनी हम पंजन का नहीं मिली, ना लैटरी मिली ना कॉलोनी मिली, कुछ नहीं।
हम आगे बढ़ेंगे और भी लोगों से बातचीत करेंगे, क्या समस्याएं यहाँ पे है। जैसा कि इन लोगों ने बता बता रखा है कि किसी को राशन नहीं मिल रहा है, किसी को पेंशन नहीं मिल रहा है, कॉलोनियों के लिए काफ़ी लोग प्रयास कर रहे हैं और जो प्रधान थे वो जनता की नहीं सुन रहे हैं। कितनी सच्चाई है लोगों की बातों में?
अरे जो बोल रही वो सच है, यहाँ सुनवाई नहीं हो रही है। हम सब लोग महिलाएं विजय लक्ष्मी के साथ हैं और वो हमारा प्रत्याशी है, उसके साथ वो जो करेगा उसी के साथ हम रहेंगे। हमारी महिला टीम पूरी विजय लक्ष्मी के साथ है और वो जो विकास करेगी उसके साथ हमारे यहाँ क्षेत्र में नगर पंचायत में कोई भी विकास नहीं हुआ है आगे, जो कि जागरूक हो जनता या नवयुवक लड़के घूम रहे हैं, इनका कोई विकास नहीं है। और हमारी जनता जो है, हम सब लोग विजय लक्ष्मी के साथ हैं। जो भी फैसला लेंगी वो हम उनकी सहमति से आगे बढ़ेंगे। हमारी सारी महिलाएं टीम उनके साथ है और यही हमारी सोच है बस।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि ये तमाम महिलाएं जो हैं अपनी समस्याओं को बता रही हैं। किसी का कहना है कि आवास नहीं मिल रही है, कॉलोनी नहीं मिल रहा है, तो किसी को राशन नहीं मिल रहा है, किसी को पेंशन नहीं मिल रहा है, तो कोई कूड़ों की समस्याओं के बारे में बात कर रहा है। इन सारी समस्याओं के इतर स्वास्थ्य भी एक ऐसा मुद्दा है जिससे हर आदमी अमूमन जूझता फिरता रहता है। अब हम जानेंगे इन लोगों से यहाँ के इस क्षेत्र में स्वास्थ्य की सुविधाएं किस प्रकार से हैं। ये बताइए कि स्वास्थ्य की सुविधाएं इस क्षेत्र में कैसी हैं?
बहुत बेकार हैं भैया। स्वास्थ्य की सुविधाएं, शिक्षा की सुविधाएं और किसान की सुविधाएं बहुत बेकार हो गई हैं। हम लोग पीड़ित हो गए हैं पूरी तरह से। अब क्या बताएं, ये सरकार जब से आई है महिलाएं सबसे ज़्यादा पीड़ित हैं। किसान तो पीड़ित है ही है, महिलाएं सबसे ज़्यादा पीड़ित हैं। अगर महिला हमारी मैदान में उतरी है तो महिला महिला के साथ देगी और महिला को हम लोग आगे बढ़ाना चाहते हैं और हम लोग पुरुष को प्रधान बनाते हुए परेशान हो गए।
अच्छा,
महिला हमारी चेयरमैन है विजय लक्ष्मी, सारी महिला न पूरी जितनी महिला, जितना नगर पंचायत आता है, सारी महिलाएं एक तरफा हैं।
तो वो मतलब आपकी जो आप जिनकी बात कर रही हैं विजय लक्ष्मी की, वो महिलाओं की सुनती हैं, आपका प्रतिनिधित्व करेंगे तो अच्छा काम करेंगी?
महिलाओं की जी बिल्कुल डायरेक्ट बात करती हैं हम लोग, मतलब बिना मतलब बिना आदेश, बिना परमिशन फोन करके डायरेक्ट, चाहे यहाँ गांव का मकान हो चाहे लखनऊ का, हम लोग डायरेक्ट पहुंच जाते हैं। जो भी हो छोटी बड़ी सुविधा तुरंत सुनती हैं। मानिए हमारी विजय लक्ष्मी जी पहले ब्लॉक प्रमुख रही हैं, इसके बाद जिला पंचायत अध्यक्ष रही हैं, जो है अब चेयरमैन बनेंगी। तो इनके पति अमरीश पुष्कर बहुत अच्छा, वो भी बहुत अच्छा ही काम करते हैं। मैंने एक मैंने देखा लाखों में एक विधायक और लाखों में एक ब्लॉक प्रमुख बनी थी।
अच्छा, ये बताइए, ये बत, ये बताइए, आप सारी समस्याओं के बारे में बात कर रही हैं, एक समस्या है आवारा पशुओं की।
जी जी
ये आ, किसानों का इलाका है, खेत है, लोग किसानी करते हैं, उसके बाद जो है आवारा पशु जी जो होते हैं वो फसलों को नष्ट करते हैं।
जी जी।
इस प्रकार की समस्या क्या बनी हुई है यहाँ पे?
ये तो बहुत है भैया समय, ये पशुओं के बारे में तो पूछिए मत। ये सारे किसानों को बर्बाद कर दिए, प्लस घर भी, घर के अंदर घुस के घर भी बर्बाद कर दिए। अनाज हो उसको घर के अंदर से खा गए, सीधा पानी दाल चावल गेहूं फैलाओ उसको खा गए जानवर। तो बताओ किसान इतना पीड़ित है, किसान मजदूर, कि उसकी कोई हम लोग की कोई सुनने वाला नहीं है। बस लंबी लंबी हवा हवाई मारेंगे, किसान को राशन देंगे। अरे राशन आप देते हैं, प्लास्टिक का चावल दे रहे हैं, कांच का नमक, नमक कांच का दे रहे हैं। खाते खाते ये आपका राशन फ्री का राशन तेल तो हम लोग के कोरोना हो गया। हमारी आधी आधी जनता, मेरी आधी पब्लिक मर गई। आप क्या लंबा चौड़ा भाग, सिर्फ भाषण आप देते हैं, बस बस भाषण आपसे सुन लीजिए और लंबा चौड़ा बस आप तानाशाही कर लीजिए बस।
धन्यवाद। तो इस प्रकार से आपने देखा कि मोहनलालगंज नगर पंचायत का इलाका है, अतरौली गांव है, यहाँ की महिलाओं जो है मुखर होकर अपनी समस्याओं को रख रही हैं, स्वास्थ्य से लेकर शिक्षा तक और खेती किसानी से लेकर तमाम समस्याएं, तमाम चीज़ों पे उन्होंने हमसे खुलकर बातचीत की, अपनी बातें रखी और समस्याओं का उजागर किया। कैमरा पर्सन विजय के साथ मैं विवेक शाही, prime TV lucknow.